दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से instagram reels की वायरल वीडियो का ट्यूटोरियल देने वाले हैं जो कि इस समय काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है। तो अगर आप भी कुछ इस प्रकार का वीडियो बनाकर अपने इंस्टाग्राम पर अपलोड करते हैं तो आपकी वीडियो भी वायरल हो सकती है। तो फ्रेंड इस वीडियो को बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है बी एन, जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड editing के लिए अपने बी एन एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड हम अपने बी एन एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हम अपने वीडियो को ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद यहाँ से आपको इस नीचे के साइड एरो पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका वीडियो ऐड हो जाएगा। तो फ्रेंड इस वीडियो का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अब फ्रेंड इस वीडियो को हमें कुछ इस प्रकार से स्क्रॉल करना है। तो स्क्रॉल करने के बाद जहाँ पर हमारा रेड कलर आ रहा है उसी टाइम पर हमें वीडियो को कट कर देना है बीच से। तो यहाँ पर रेड पर लाने के बाद कुछ इस प्रकार से स्प्लिट करके बीच से कट कर देना है। एंड यहाँ पर हम कुछ इस प्रकार से आगे की तरफ आएंगे। तो यहाँ पर हम जब हमारा दूसरा कलर आ रहा है तो उसी समय पर हमें दोबारा से कट कर देना है। तो इसी प्रकार से आपको स्प्लिट करके कट कर देना है। एंड थोड़ा सा आगे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर जब हमारा दूसरा कलर आ रहा है तो इस, इस पर भी हमें कुछ इस प्रकार से स्प्लिट करके बीच से कट कर देना है। एंड यहाँ से स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम रेड वाले बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको रिप्लेस में जाना है। एंड यहाँ से आपको फ़ोटो में आना है। तो यहाँ से आपको अपने फ़ोटोज़ को ऐड कर लेना है। तो फ्रेंड यहाँ पर आप चाहो तो अपना फ़ोटो भी ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फ़ोटोज़ को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हम सेकंड वाले ग्रीन वाले बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे, रिप्लेस में जाएंगे एंड यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से दूसरे वाले फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम येलो वाले बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे, रिप्लेस में जाएंगे एंड यहाँ से हम अगले वाले फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो इसी प्रकार से आपको अपने फ़ोटोज़ को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद यहाँ पर स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड यहाँ पर आपको इस प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देख सकते हो फ्रेंड बहुत सारे इफेक्ट आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको लाइट वाले इफेक्ट को दे देना है एंड यहाँ से आपको डन कर देना है। सेकंड वाले पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर सेकंड वाले में भी आपको लाइट वाले इफेक्ट को दे देना है एंड यहाँ से आपको डन कर देना है। अब यहाँ पर फ्रेंड थर्ड वाले को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको लाइट वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करना है एंड यहाँ से आपको डन कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम सेकंड वाले फोटो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड में एफएक्स पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे फिल्टर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको स्पिन आउट वाले फिल्टर को अप्लाई कर देना है एंड इसे हमें कुछ इस प्रकार से फुल फोटो पर खींच कर कर देना है एंड यहाँ से हम डन कर देंगे।
अब यहाँ पर सेकंड वाले फ़ोटो पर क्लिक करेंगे, एफएक्स में जाएंगे, उसी वाले फिल्टर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, स्पिन आउट वाले, एंड इसे हमें कुछ इस प्रकार से पूरे फोटो पर अप्लाई कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। एंड यहाँ से हमें डन करना है। सेकंड वाले फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे, एफएक्स में आएंगे और यहाँ से उसी वाले फिल्टर को सिलेक्ट करेंगे और इसे हमें पूरे फोटो पर अप्लाई कर देना है। देन यहाँ से हमें डन कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें आगे वाले वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आ जाना है। तो देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से आपको वॉल्यूम को ढूंढ लेना है एंड यहाँ पर इसे हमें जीरो कर देना है। जीरो करने के बाद यहाँ से हमें डन कर देना है। अब यहाँ पर हमें पिप पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर वीडियोज़ में जाना है एंड यहाँ से हमें उसी वाले वीडियोज़ को सिलेक्ट कर लेना है। आप सिलेक्ट करने के बाद क्या करना है, यहाँ पर आपको नीचे के साइड में स्क्रॉल करके आना है। तो यहाँ पर हमें एक्सट्रैक्ट ऑडियो पर क्लिक कर देना है। तो इसका हमें ऑडियो निकाल लेना है एंड देन वीडियो को हमें सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद इसे हमें डिलीट कर देना है। तो यहाँ पर हमारा ऑडियो निकल कर तैयार हो चुका है। और यहाँ पर जो हमारा पीछे का पार्ट आ रहा है इसे हमें कुछ इस प्रकार से सिलेक्ट करना है और इसे हमें डिलीट कर देना है। अब फ्रेंड्स में अपना एक इफेक्ट ऐड करेंगे तो उसके लिए हमें कुछ इस प्रकार से इस वाले पोजीशन पर आ जाना है। आने के बाद क्या करना है, यहाँ पर हम दोबारा से पिप पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर हमें वीडियो फोटो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से अपने हम कुछ इस प्रकार से इफेक्ट को ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। तो इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमें थोड़ा सा और नीचे के साइड में स्क्रॉल करना है। तो ब्लेंडिंग में आएंगे। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर हमें इसे स्क्रीन कर देना है एंड यहाँ से हमें डन कर देना है कुछ इस प्रकार से। तो फ्रेंड हमारा वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस एरो पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।